दोस्तों, अगर आप उनतीस हज़ार की कीमत में अपने लिए पावर यूज़ या गेमिंग के लिए एक फ़ोन लेना चाहते हैं या फिर एक ऐसा फ़ोन चाहते हैं जो आपको अच्छी वैल्यू फॉर मनी दे, तो ये वीडियो एंड तक देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम और reviews pk में खुशामदीद। मेरा नाम अमीर है और ये है इन्फिनिक्स का नया note 11 और इन्फिनिक्स की इस नोट लाइनअप की पहचान है ज़बरदस्त स्पेक्स कम प्राइस में। कुछ अर्से पहले ही हमने इन्फिनिक्स नोट 10 प्रो और इन्फिनिक्स नोट 10 देखे थे और वो भी बहुत ही सॉलिड डिवाइसेस थे और पहली नज़र में मुझे ये Infinix Note 11 भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डिवाइस लग रहा है। पाकिस्तान में इसके दो वेरिएंट्स लॉन्च हो रहे हैं, चार जी बी रैम और छः जी बी रैम, दोनों में एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज है और उनकी रिटेल प्राइसेस हैं तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे और तैंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। लेकिन प्री ऑर्डर पे 2000 का डिस्काउंट है। प्री ऑर्डर्स आज यानी कि 15 नवंबर से शुरू हो रहे हैं और अगर आप प्री ऑर्डर ना भी करें तो भी नवंबर के महीने में इस फोन पे हज़ार रुपए का डिस्काउंट है। और अगर आप खरीदने में इंटरेस्टेड हैं तो मैं लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं। और इस फोन के सारे फीचर्स और स्पेक्स पे हम डिटेल में बात करेंगे वीडियो में आगे चल के, लेकिन अगर आपको कुछ की फीचर्स के बारे में बताऊं तो वो है इसका ज़बरदस्त डिस्प्ले, इसका गेमिंग प्रोसेसर, बड़ी बैटरी और सुपर फास्ट चार्जिंग। तो अब चल के Unboxing को शुरू करते हैं। तो पहले बॉक्स को इस स्लीव से निकालेंगे। बॉक्स खोलते ही सबसे ऊपर हमारा हैंडसेट है और हैंडसेट पे लगे रैपर पे इस फोन के कुछ मेन स्पेक्स मेंशन्ड हैं। फोन को एक सेकंड साइड पे रख के बॉक्स के बाकी कंटेंट्स देख लेते हैं। तो साथ में कुछ मार्केटिंग मटेरियल्स हैं और हमें एक्स क्लब का एक डॉलर भी मिलता है और साथ में एक ब्लैक सिलिकॉन प्रोटेक्टिव केस है। आगे बढ़े तो एक सिम इजेक्टर टूल है, तैंतीस वाट की super fast charging power brick है और एक यूएसबी टाइप सी केबल है। अब अगर डिवाइस को चेकआउट करें तो सबसे पहली चीज़ तो है इस फ़ोन की साइज़। ये फ़ोन पिछली बार के नोट 10 से नोटिसेबली छोटा और कॉम्पैक्ट है और यहाँ थिकनेस भी तकरीबन एक मिलीमीटर से कम कर दी गई है। और साइज़ और थिकनेस के इस फ़र्क की सबसे बड़ी वजह है इस फोन का डिस्प्ले, क्योंकि दोस्तों इस note 11 में एक AMOLED display लगाया गया है और AMOLED displays IPS LCD से पतले होते हैं तो फोन की थिकनेस कम हो जाती है। इसके साथ साथ ये डिस्प्ले साइज में भी पिछली बार से थोड़ा छोटा है। पिछली बार 6.95 इंचेस का मॉन्स्टर डिस्प्ले था, जबकि इस बार 6.7 इंचेस का डिस्प्ले दिया गया है। इस डिस्प्ले की पीक ब्राइटनेस साढ़े छह सौ निट्स है और ये एक फुल एच डी पैनल है जिसकी पिक्सल डेंसिटी तीन सौ तिरानवे पी पी आई बनती है। डिस्प्ले का रिफ्रेश रेट स्टैंडर्ड 60 हर्ट्ज है और यहाँ ऊपर वाली तरफ एक वाटर ड्रॉप स्टाइल नॉच दी गई है। और मेरे लिए डिस्प्ले का ये अपग्रेड इस फोन का सबसे बड़ा अपग्रेड है। ये AMOLED display technology हम ज्यादातर प्रीमियम और महंगे फोन्स में देखते हैं। इनके कलर्स ज्यादा पंची और ब्लैक्स ज्यादा डीप होते हैं। खासकर अगर हम इस फोन के उनतीस हजार रुपए वाले बेस वेरिएंट को देखें, इस प्राइस पॉइंट पे AMOLED डिस्प्लेज बहुत ही ज्यादा रेयर हैं। फिर इस फोन के डिजाइन में कुछ और भी चेंजेस हैं। पिछली बार एजेस राउंडेड थी, जबकि इस मर्तबा फोन की एजेस और बैक को फ्लैट रखा गया है। ये लुक आजकल फोन में बहुत ही चला हुआ है। हमारा आज का डिवाइस सेलेस्टियल स्नो कलर में है और ये फोन ग्लेशियर ग्रीन और ग्रेफाइट ब्लैक में भी आता है।
फ़ोन की बिल्ड पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक की है और यहाँ बैक को इस ग्लॉसी मैट फिनिश में रखा गया है, जो कि दिखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है। और इस बैक की मैट फिनिश की वजह से इस फोन पे फिंगरप्रिंट्स भी ज्यादा नहीं आते। फिर यहाँ कैमरा बम्प भी बहुत ही स्लिम रखा गया है और इस कैमरा मॉड्यूल की फिनिश हाई ग्लॉस है, जो कि मैट फिनिश बैक के साथ एक मजेदार कॉन्ट्रास्ट बनाती है। यहाँ इस बार भी एक ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है, लेकिन मेन कैमरा को थोड़ा सा अपग्रेड कर दिया गया है। पिछली बार के 48 मेगापिक्सल की जगह इस बार 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, जिसका एपर्चर f1.6 है। ज्यादा वाइड एपर्चर से लो लाइट परफॉर्मेंस बेहतर होती है और नेचुरल बैकग्राउंड ब्लर भी ज्यादा होता है। साथ में दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है और एक एआई लेंस है सीन और ऑब्जेक्ट रिकग्निशन के लिए। इनके नीचे एक क्वाड एलईडी फ्लैश दिया गया है, जबकि आगे वाली तरफ 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर है। अगर वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो back camera maximum quad HD यानी कि 1440p at 30 frames per second की वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है, जबकि सेल्फी कैमरा 1080p at 30 frames per second की वीडियो रिकॉर्ड करता है। बटन्स और पोर्ट्स देख लें तो राइट साइड पे फोन का पावर बटन है और इसके अंदर ही इस फोन का फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है और पहली नजर में मुझे ये फिंगरप्रिंट सेंसर काफी रिस्पॉन्सिव फील हो रहा है। पावर बटन के ऊपर इस फोन के वॉल्यूम रॉकर्स हैं। फोन के लेफ्ट साइड पे एक सिम ट्रे है और यहाँ फुल ड्यूल सिम सपोर्ट दिया गया है, यानी कि इस फोन में एक डेडिकेटेड एसडी कार्ड स्लॉट है और आप इसमें दो सिम्स और एक माइक्रो एसडी कार्ड सब एक साथ लगा सकते हैं। और अगर नीचे वाली तरफ आ जाएं तो यहाँ है इस फोन का headphone jack, mic, USB type C port और एक स्पीकर। लेकिन दोस्तों इस फोन के अंदर सिर्फ एक स्पीकर नहीं है, बल्कि ड्यूअल यानी कि स्टेरियो स्पीकर सेटअप दिया गया है। एक स्पीकर यहाँ नीचे है और दूसरा ईयरपीस में है और ये स्पीकर्स DTS audio की तरफ से ट्यून्ड हैं। ड्यूअल स्पीकर्स का सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि जब आप मूवीज देखते हैं या गेम्स खेलते हैं तो दो तरफ से आवाज आने की वजह से आपका एक्सपीरियंस ज्यादा इमर्सिव हो जाता है और इन स्पीकर्स का वॉल्यूम भी आपको ज्यादा लाउड महसूस होता है, जिसकी वजह से फोन का ओवरऑल मीडिया कंजम्पशन एक्सपीरियंस बहुत बेहतर हो जाता है। और ये भी एक ऐसा फीचर है जो मिड रेंज प्राइस ब्रैकेट में काफी सारे फोन्स में नहीं होता। अब आगे बढ़ के बात करते हैं इस फोन की परफॉर्मेंस और चिपसेट कॉन्फ़िगरेशन की, तो यहाँ भी हमें एक अपग्रेड देखने को मिलता है, क्योंकि पिछली बार के नोट 10 में मीडियाटेक का helio g85 processor था, जिसको अपग्रेड करके note 11 में MediaTek Helio G88 chipset दिया गया है। ये बारह नैनोमीटर का चिपसेट है, इसके साथ माली G52 GPU है, चार और छह जीबी के रैम वेरिएंट्स हैं और एक सौ अट्ठाईस जीबी बिल्ट इन स्टोरेज है। और मीडियाटेक का ये helio G88 processor इस वक्त तीस हजार वाले प्राइस पॉइंट पे one of the best gaming processors है। कुछ अर्से पहले इस प्राइस में हमें जी नाइन्टी फाइव भी मिल जाता था, लेकिन अब डॉलर की वजह से फोन्स की प्राइसेस बढ़ चुकी हैं और जी नाइन्टी फाइव पैंतीस से चालीस हजार वाले प्राइस पॉइंट पे मिलता है। लेकिन ये जी एटी एट भी एक गेमिंग ओरिएंटेड चिपसेट है, तो इसमें रिस्पॉन्स टाइम्स, नेटवर्क मैनेजमेंट और थर्मल मैनेजमेंट को गेमिंग के लिए ऑप्टिमाइज किया गया है ताकि आपके गेमिंग के एक्सपीरियंस को बेहतर बनाया जा सके। और यहाँ कोर परफॉर्मेंस भी अच्छी रखी गई है। इस प्राइस रेंज के दूसरे कंपेटिटर से कंपेयर करें तो ये प्रोसेसर बिल्कुल टॉप पे आता है। और गेमिंग के अलावा भी ये चिपसेट ज़्यादातर लोगों के लिए बहुत अच्छा चलेगा। आपकी daily use apps, social media और वीडियो कंटेंट कंजम्पशन ये प्रोसेसर बहुत आराम से हैंडल करेगा। कुछ हद तक हैवी ऐप्स भी बर्दाश्त कर लेगा। और अगर गेमिंग की बात करें तो pubg इस फोन पे एच डी ग्राफिक्स और डिसेंट फ्रेम रेट्स पे चलती है। इस बार इस इंटरफेस को भी अपडेट कर दिया गया है और हमें एंड्रॉइड 11 के ऊपर इन्फिनिक्स की XOS 8.0 मिलती है, पिछली बार 7.6 थी। इस नए अपडेट में कुछ नए फीचर्स ऐड किए गए हैं, जैसे कि ये फोल्डर्स जहां कुछ ऐप्स को सेलेक्ट करके आप एक ग्रुप में रख सकते हैं। फिर इस बार ड्रॉप डाउन मेन्यूज भी अलग हैं और अब कंट्रोल बटन्स भी राइट साइड से, जबकि नोटिफिकेशंस लेफ्ट साइड से आती हैं। इस इंटरफेस के साथ कुछ प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स यानी कि ब्लोटवेयर भी आता है। ऑफकोर्स आप इन्हें अनइंस्टॉल कर सकते हैं, जिससे आपका एक्सपीरियंस और भी ज्यादा साफ सुथरा हो जाएगा। और इस पूरे एक्सपीरियंस को पावर कर रही है 5000 मिली एम्प आवर की बड़ी बैटरी, लेकिन चार्जिंग स्पीड में एक और मेजर अपग्रेड है, क्योंकि पिछली बार 18 वॉट की थी, इस बार 33 वॉट की सुपर फास्ट चार्जिंग दी गई है। 5000 एम एच की बैटरी और 33 वॉट की सुपर फास्ट चार्जिंग का ये कॉम्बिनेशन मेरी नज़र में परफेक्ट है। हैवी यूसेज के साथ भी ज़्यादातर लोगों का एक दिन तो निकल ही जाएगा और अगर आपका यूसेज लाइट हो तो शायद डेढ़ दिन भी निकल जाए। और इतनी बड़ी बैटरी के साथ भी इन्फिनिक्स ने इस फोन का प्रोफाइल काफ़ी स्लिम रखा है, जो कि मेरे नज़दीक एक काफ़ी इंप्रेसिव बात है। जैसे कि आपको पहले बताया, इसकी एक बड़ी वजह है इस फोन का नया AMOLED display. तो दोस्तों मेरे ख्याल में Infinix Note 11 भी इन्फिनिक्स की नोट लाइनअप के पिछले फोन्स के नक्शे कदम पे चल रहा है। अच्छी प्राइस पे आपको अच्छा फीचर सेट मिल रहा है। अगर मुझसे मेरे फेवरेट फीचर की बात करें तो वो यकीनन है इसका display. मैं अब भी 60 हर्ट्ज के AMOLED पैनल्स को हाई रिफ्रेश रेट वाले IPS LCD panels पे प्रेफर करता हूँ। फिर यहाँ एक तगड़ा गेमिंग प्रोसेसर है, बड़ी बैटरी है, सुपर फास्ट चार्जिंग है, ड्यूअल स्पीकर्स हैं और पीछे भी अब मैट फिनिश कर दी गई है। तो मेरे नजदीक तीस हजार वाले प्राइस पॉइंट पे Infinix Note 11 एक बहुत ही सॉलिड डिवाइस है। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लें, कोई भी फीडबैक हो नीचे कमेंट्स में छोड़ दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करें। वीडियो आखिर तक देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।